नवरात्री पावनपर्व का ये तीसरा दिवस हम दुग चिंतन कर रहे थे प्रतमम शैल पुत्री च दुतियम भ्रह्मचारणी तृतियम चंद्र घंटे दी पहले दिन माजगदंबा के इन नौ सो रूपों में से पहले सो रूप का शैल पुत्री की रूप में जो अचल अटल अखंड संकल्प का परिचे कराने वाली जीवन जीने वाली जीवन शक्ति देने वाली फिर ब्रह्मचारणी ब्रह्म जैसी जिसकी चरिया जिसमें सहजता है जिसमें पवित्रता है जिसमें दिव्यता है ऐसी चरिया ब्रह्मसी चरिया ये किसी और के लिए नहीं ये सारे नौ सो रूप हम सब के लिए हैं कि इन नौ सो रूपों को इन शक्ति दिवसों में यदि हम जीवन में सच्ची शक्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो इन स्वरूपों का चिंतन करें और इन स्वरूपों का चिंतन करते हुए अपने जीवन को शक्ति मान बनाएं ऐसी शक्ति जो दूसरों को सामर्थ्य प्रदान करें ऐसी शक्ति जो दूसरों की रक्षा करें ऐसी श तुसरा सरूप तृतियम चंद्रघंटेदी एक ऐसा सरूप जो चांद साउजियारा देने वाला है दिने में सूर्य का प्रकाश उसका अपना ताप है लेकिन चांद के प्रकाश में बड़ी शीतलता है अम्रित बरसता है रात्री में और इन नौ रात्रियों में एक बात और समझने की है कि हमारे यां रात्री एक तो तमस का प्रतीक है लेकिन रात्री सिध्धी का भी प्रतीक है जो सिध्धी प्रदाइनी है इसलिए इन्हें नौ रात्री नौ रात्र तो कहा है लेकिन ये अहो आत्र हैं, अहो रात्र माने विशेश रात्रियां, special nights, and specially in our culture, हमारे संस्कृति में, अगर आप देखेंगे, तो एक बात बात विशेश देखने के आएगी, नवरात्रियां दो आती हैं, एक चैत्र मास में, जो शुक्ल प्रतिपदा से प्रारंब होती है, और दूसरी मेहने बाद, रितु परिवर्तन भी होता है, वहां तो रितु परिवर्तन होता है, या रित परिवर्तन हो, मेरे भीतर के सत्य को मैं जान सकूँ, मैं देख सकूँ, कि मेरे भीतर क्या परिवर्तन हो रहा है, छे महिनों में, बहुत कुछ घटता है, और ऐसा कुछ घटता है इन दिवसों में हो दूसरी बात शिवरात्री नवरात्री और होलिका की रात और फिर दिवाली की रात अमावस्या की रात ये सारी रात्रियां सिद्धी प्रदाई का है जो भीतर के तमस को दूर करके जीवन में प्रकाश रूफी सिद्धी प्रदान करती है सिद्धी केवल इतनी नहीं है कि मैं सिद्ध हो जाओं सिद्धी वो है जो शुद्धी प्रदान करे जो जीवन को शुद्ध बना दे जो जीवन को मुक्त बना दे जो जीवन को धिव्य बना दे इसलिए इन रात्रियों में एक विशेश गृपा होती है, अहो रातरी, विशेश रातरी और इस अहो रातर में हम अहो भाव को प्राप्त हो सकें, कैसी होगा वो? उसके तीन मंत्र, सेवा, साधना और सवर्पन, साधना इसलिए अवश्यक है, क्योंकि विक्ति को सेवा करते करते भी कई बार एहम का भावा जाता है कि मेरी वज़े से हो रहा है मैं कर रहा हूं मैं नहीं करूंगा तो यह नहीं चलेगा नहीं बजेगा नहीं होगा यह सब कुछ होता है यह स्रिष्टी का क्रम है हम नहीं थे तो भी चल रहा था हम नहीं रहेंगे तो भी चलता रह बस ये बीच के जो दिवस मिलते हैं, ये इसलिए हैं कि प्रभु ने करपा की है, कि जो शक्ति प्रदान की है, जो अवसर प्रदान किया है, उसकी धन्यता हम सब को अनुभववो सके. इसलिए अहो भाव. अहो भाव जीवन का परम भाव है. तीसरी बात, जो बड़ी महत जितनी ज़्यादा सेवा होगी ये मत सोचें और सेवा करने के लिए कई बार किसी ने कुछ कह दिया बस वहीं बिखर गए उसने ऐसा भूल दिया उसने वैसा भूल दिया बस हो गया काम आज तो मैं बहुत अपसेट हूँ सेवा के क्षित्र में मान कर चलिए नेकी कर जूते खा मैंने खाए तू भी खा ऐसा कहते हैं इन नेकी का क्षित्र है कोई आपको भला नहीं कहने वाला है आप किस भाव से कर रहे होंगे सामने वाला उसका भी भाव लगा रहा होगा आप भाव से कर रहे हैं लेकिन वो माप तोल कर रहा होता है जरूर कोई चक्कर होगा ऐसे तोड़ना किया होगा कोई कुछ भी समझे लेकिन आप हमेशा याद रखिए भाव यदि कोई दे सकता है तो परमात्मा दे सकता है भाव से सेवा करिए भाव बिना बाजार में, वस्तू मिले न कोई, भाव बिना हरी क्यों मिले, अब सोचिए, इसलिए भाव सहीत हरी बोल, भाव सहीत हम अपने जीवन को समर्पित करें, फिर बोलत तीसरा है समर्पन, किसको समर्पित करें, जिसको हमने वरेणिय किया, वरेणियम, जिसको हमने किसको चुना बहले सब कुछ देख करकर एक को चुना बहले ये भी देख वो भी देख देखत देखत ऐसा देख मिठ जाए धोका रह जाए एक ये सारी सेवा ये सारा चिंतन ये सारा जो विस्तार है ये केवल इसलिए नहीं कि कमरे बन जाएं लोग आके रहे हैं तो होटल बहुत हैं इसके लिए ये इसलिए है कि मैं देखते देखते ऐसा देखूं कि बस एक रह जाए और यहां ऐसा हो जाए तो देखते देखते ऐसा देखते कि मैं रह जाओं बाकियों को कैसे साम, दाम, दंड, भेद से ऐसा पीछे हटाना है ऐसा तोड़ना है ताकि वो तूट जार मैं रह जाऊं आप याद रखिए तोड़ने वाले तूट जाते हैं जोड़ने वाला ही जोड़ पाएगा और सारी चीजों को खड़ा कर पाएगा मेरे साथ एक नहीं अनेक जोड़ जाएं अनेक जोड़ेंगे तो इसको जोड़े रखेंगे नहीं तो आप भी नहीं जोड़ पाएगे ना तो साम काम करता है ना दंड काम करता है ना भेद काम करता है ना दाम काम करता है बड़े बड़े लोग तो जिनके पास दाम था चले गए इस जहां से बड़े बड़े लोग तो जिनके पास साम था, दंड था, भेद था, चले गए, कुछ नहीं रहा इसलिए ये नीती ना रखे कि ऐसा कुछ ना हो जिससे कहीं ऐसा ना हो कि दूसरा आगे बढ़ जाए दूसरे को आगे बढ़ाना ही तो जीवन है मैं अपनी लकीर को ऐसी बढ़ी करूँ कि दूसरे की घटा के नहीं दूसरे की मिटा के नहीं दूसरे की लकीर मिठते मिठते मैं खुद मिठ जाओंगा दूसरे की लकीर घटाते घटाते मैं खुद घट जाओंगा क्योंकि देखने वाला परमात्मा है आप नहीं देख रहे, ये नहीं देख रहा, वो नहीं देख रहा देखने वाला परमात्मा है, बस वहीं से सारे जादू चलते हैं, वहीं से सारे मंत्र चलते हैं, पता भी नहीं लगता है, और बात बन जाती है, इसलिए ये चिंतन के क्षण है, अहो भाव के क्षण है, अपने जीवन को अहो भाव में, परम भाव में समर्पित कर दें, यही इन रात्रियों का विशेश महत्व है तो चांद से शितलता कैसे प्राप्त होगी चांद से साथ चांदनी के जीवन में ताप भी है संताप भी है और शाप भी है लेकिन उन सब को मिटाने के लिए नवरात्री का जाप बहुत जरूरी है कोई ताप, कोई शाप, कोई संताप अगर उसमें कोई सारता के आपने देखा होगा किसी जोत्षी के पास चले जाओ आपका ग्रह खराब है इस ग्रह में ये बैठा है उसके बाद क्या करना है वेले जप करो इतना जप करो और अगर रोज जप करो तो बात नहीं बन जाएगी तो फिर किसी दिर ये बात नहीं आएगी इसलिए यहां रहते रहते रोज जप करें सवेरे सवेरे उठके वटसप पे जाओ 6 बजे से 5 बजे से लोगों के वटसप शुरूरी आते हैं सवेरे का समय हम पक्का कर लें कि मुझे जप भी करना है इसका प्रयास करें और सोने से पहले मुझे जप करना है तो ताप भी मिटेगा, संताप भी मिटेगा कोई अगर कोई किसी ने श्राप भी दे दिया और लगते नहीं है ऐसे श्राप तो वो भी मिटेगा क्योंकि जाप का प्रभाव सारे ताप को मिटा देता है इसलिए ये रात्री ये रात्री नहीं है बलकि सिद्धी प्रदान करने की ये विशेश नो दिवसें आईए इसमें चिंतन करें और फिर इस चिंतन में शीतलता सहजता ये जो अमरित की तरलता है जो बरसता है ये जीवन में प्राप्ति के लिए मा के इस स्वरूप का ध्यान करें इस स्वरूप का ध्यान करते करते, जीवन सरल बनेगा, सहज बनेगा, शीतल बनेगा, और भईया यही प्राप्ति ही जीवन को सार्तक बनाती है, शुम्ब निशुम्ब विदारे, और आज तीसरे दिन धूम्र लोचन का, यह धूम की तरह हमारी लोचन पर छा जाता है, ऐसा रहना है, एक एक शन, मेरा सेवा में लगे है, मैं क्यों करूँ, सामने वाला नहीं कर रहा है, यह नहीं है, बल्कि सामने वाला करे के ना करे, मुझे तो इतना ही बताया था, दरी हटा दो, बसम दरी हटा दी हमने, मुझे तो इतना बताया था कि यह चटाई हटा दो, चट नहीं लगेगा, बार ये छोटी सेवा नहीं लगेगी, बलकि लगेगा इस सेवा के माध्यम से मेरी जोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे रामे आएंगे क्या करते थी वो? सवेरे तीन बजे, आप तो साथ बजे की बात है साथ बजे आके आसन बिचाना है तीन बजे सवेरे उटके धाई बजे उटके, वो सवेरे करती ताकि कोई देखना ले कोई देखना ले और अपने राम की उन गलियों को पता नहीं कौन सी गली से आ जाएं हर गली को साफ करती थी हमें तो केवल इतने से आंगन को देखना है या उतने से आंगन को देखना है ये बात ध्यान रखें कि ये आंगन साफ नहीं हो रहा है ये मन का प्रांगन साफ हो रहा है इसलिए आईए एहम भाव से सेवा नहीं करनी है बलकि एहम से मुक्त हो कर कि मेरा सौभाग्य है कि प्रात्य काल मेरे को दरियां पिछाने का अवसर मिल रहा है इस यात्रा के नहीं, केबल प्रार्थना के नहीं, बलकि ये जीवन की भी एक शुरुवात हो जाती है इसमें और इस शुरुवात में जो ठीक से कर लेता है प्रभू की कृपा की बरसात भी उसी के उपर होती है ये कोई किसी को लेता नहीं, कोई किसी को देता नहीं कोई किसी के लिए नहीं कुछ कर रहा है जो भी आप कर रहे हैं ये अपने लिए और जो अपने लिए जब उस कृपा को प्राप्त प्राप्त कर लेता है फिर वो अपनों के लिए भी सार्थक हो जाता है ना तो जीवन फिर अपने लिए रहता है ना अपनों के लिए रहता है जीवन विशाल, स्व्यष्टी के लिए नहीं समश्टी के लिए हो जाता है इसलिए आईए चांद से चमकते रहें, केवल बाहर नहीं, भीतर भी चांद से चमकें, उसके लिए भीतर सेवा से शुद्धी हो, साधना से शुद्धी हो, और समर्पन से शुद्धी की यात्रा हो, आईए इसी के साथ आज का चिंतन, प्रभू के चरणों में समर्पित.